मेरे समस्त दर्शकों का स्वागत करती हूँ मैं अपने हिंदी मंच में। मैं Neel Kamal आज काफ़ी दिनों के बाद एक ऐसी कहानी लेकर आई हूँ जिसके बारे में शायद बहुत ही कम लोगों ने सुना होगा। ये ऐसे नाम हैं जो कहीं इतिहास के पन्नों में खो गए हैं। चलिए आज उनसे आपका परिचय कराते हैं। तो जो कहानी मैं आपके समक्ष लेके आई हूँ उसका शीर्षक है बेगम समरु। सन सत्रह भारत के इतिहास में बड़ा महत्वपूर्ण वर्ष माना जाता है, जब मई के महीने में क्लाइव ने अपनी तटस्थता की संधि को तोड़कर अचानक चंद्रनगर पर कब्जा कर लिया। किंतु वॉल्टर रेनहर्ट ने, जो जर्मन था और फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी में एक सैनिक की हैसियत से भारत आया था, आत्मसमर्पण करने से इनकार कर दिया। वह अपने साथियों सहित मुर्शिदाबाद चला गया, जहां उसे बंगाल के नवाब से संरक्षण मिला। उसके बाद रेनहर्ट ने ग्रेगरी खान के मातहत नौकरी की, जो मीर कासिम की सेना में एक आर्मीनियन जनरल था। वहां उसने अपनी विशिष्ट योग्यता दिखलाई तथा उसे सम्मानित किया गया। अब वह समरू के नाम से पुकारा जाने लगा, जो ली सोम्ब्रे उसके यूरोपियन साथियों द्वारा दिए गए नाम का बिगड़ा हुआ रूप था। तो चलिए देखते हैं समरू का कार्य क्या था। समरू के अधीन एक पूरी ब्रिगेड थी तथा उसका काम नवाब की सेना को यूरोपीय सेना के समान प्रशिक्षित तथा अनुशासित करना था। जब कभी नवाब और अंग्रेजों के बीच लड़ाई होती, सेना की बागडोर समरू को सौंपी जाती। 2 अगस्त सत्रह को उसने गेरिया की लड़ाई लड़ी, जो अंग्रेजों और नवाबों के बीच हुई लड़ाइयों में सबसे अधिक भयानक और कठोर थी। यह लड़ाई केवल चार घंटे हुई, किंतु इसमें अंग्रेजों को करारी मात खानी पड़ी तथा उन्हें बड़ा नुकसान उठाना पड़ा। उनका सामान लूट लिया गया तथा चौरासवीं बटालियन पूरी तरह से नष्ट कर दी गई। नवाब अंग्रेज कैदियों को अपने साथ पटना ले गया, जहां उनकी हत्या कर दी गई। कहा जाता है कि यह भयानक कार्य समरू के द्वारा किया गया। ऐसे ही कई कठोर और खतरनाक कार्यों के बाद महत्वाकांक्षी समरू ने सम्राट शाह आलम के एक विश्वास पात्र फारसी मंत्री नायब खान के पास नौकरी कर ली। उसकी बुद्धिमत्ता और बहादुरी के लिए बादशाह ने उसे एक जागीर इनाम में दे दी। समरू ने जागीर के बीचों बीच, जिससे उसे छह लाख रुपए वार्षिक आमदनी होती थी, सरधाना नामक गांव में अपना निवास स्थल बनाया। यह स्थान भारत में ईसाई कॉलोनी के अंतर्गत अपनी प्रेम गाथाओं के लिए प्रसिद्ध था। सन सत्रह सौ सड़सठ में जब समरू दिल्ली पर कब्जा करने के लिए अपने कार्य में व्यस्त था, तब उसकी पहचान वहां की बेगम से हुई। बाद में मुसलमानी रीति रिवाजों के अनुसार इनका विवाह समरू के साथ हो गया।
गौरवर्ण बड़ी बड़ी काली आँखों तथा नाजुक नाक नक्शे से युक्त यह बेगम बेहद खूबसूरत लगती थी। वह फारसी और हिंदुस्तानी बहुत अच्छी तरह बोल लेती तथा बातचीत में बहुत चतुर थी। वह अपने पति के साथ मृत्यु पर्यंत रही। उनके कोई संतान नहीं हुई। चार मई सन 1778 को समरू की मृत्यु के बाद अंग्रेज़ अफसरों ने बादशाह से प्रार्थना की कि समरू की विधवा बेगम को उसके पति के स्थान पर बटालियन के चार्ज में रहने दिया जाए। बेगम की योग्यता और चतुराई को देखते हुए बादशाह ने उनकी प्रार्थना स्वीकार कर ली। बेगम अब जोअन्ना जेबुनिसा। पति की मृत्यु के तीन वर्ष बाद बेगम ने रोमन कैथोलिक धर्म स्वीकार कर लिया और आगरा में 7 मई सत्रह सौ इक्यासी को उनका जोअन्ना के नाम से नामकरण संस्कार हुआ। सन सत्रह सौ तिरासी में गुलाम कादिर ने दिल्ली पर धावा किया और बादशाह को कैद कर लिया। यह खबर जब बेगम को मिली तब वे पानीपत में सिखों को दबाने में व्यस्त थीं, किंतु समाचार पाते ही वे तुरंत दिल्ली रवाना हुई और राजमहल के लाहौर गेट के पास उन्होंने अपना पड़ाव डाल दिया। फिर उन्होंने किले के सामने तोपें लगा दी और गुलाम कादिर की तोपों का बहादुरी से मुकाबला किया। अंत में गुलाम कादिर को वापस जाना पड़ा और बादशाह को कैद से मुक्ति मिली। इसी के बाद बादशाह ने बेगम को जैबू निसा नाम दिया, जिसका अर्थ है महिला जाति का आभूषण। कुछ लोगों का कहना है कि व्यक्तिगत रूप से बेगम का कई लोगों से अनैतिक संबंध था। इन्हीं में एक जॉर्ज थॉमस नामक व्यक्ति भी था, जिसने बेगम की कृपा से उन्हीं की सेना में सेनापति का पद तक प्राप्त किया था। पाँच अप्रैल 1788 को निजुफ कोली खान ने दिल्ली के खिलाफ बगावत कर दी। वह रिवाड़ी के निकट गोकुलगढ़ में, जो दिल्ली से उनचास मील दूर दक्षिण पश्चिम की ओर है, जागीरदार था। उसकी शिकायत थी कि बादशाह ने उसकी जागीर के एक हिस्से का स्वामित्व छीन लिया। उसने राजमहल को इस प्रकार घेरा कि बादशाह और उसके परिवार की जानों का खतरा पैदा हो गया। बेगम और जॉर्ज थॉमस ने वहाँ शीघ्रता से पहुंचकर एक बार फिर बादशाह शाह आलम के प्राणों की रक्षा की। इस समय सभी ने एक आवाज़ से स्वीकार किया कि बेगम यदि सही समय पर पहुंचकर अपने बुद्धि कौशल से काम न लेती तो बादशाह का बचना मुश्किल था। शाह आलम ने भरे दरबार में सार्वजनिक रूप से बेगम का शुक्रिया अदा किया तथा उनका सम्मान किया। इसी समय उन्होंने दिल्ली के दक्षिण में स्थित बादशाहपुर का परगना बेगम को देकर उनकी इज़्ज़त बढ़ाई। चलिए अब उनके जीवन की एक महत्वपूर्ण घटना को देखते हैं। बेगम के जीवन की सबसे महत्वपूर्ण घटना सत्रह सौ तिरानवे में घटी, जब उन्होंने अपने अधीन एक फ्रांसीसी अफसर ली वायसु से दूसरा विवाह कर लिया। वह इसलिए आवश्यक था क्योंकि इस बीच उनकी सेना ने कई बार अनुशासनहीनता का परिचय दिया था तथा उसे नियंत्रण में रखने के लिए उन्हें किसी पुरुष की सहायता की ज़रूरत थी, किंतु इस विवाह को लोगों ने पसंद नहीं किया। उनके ऑफिसर व अन्य लोग इसके बदले जॉर्ज थॉमस भूतपूर्व सेनापति के पक्ष में अधिक थे।
जो अवकाश प्राप्त कर दिल्ली चला गया था। लोग ली वायसु के इतने खिलाफ हो गए कि उन्होंने उनकी सेना के लोगों को विद्रोह करने के लिए भड़का दिया और बेगम ली वायसु के साथ एक रात चुपचाप भाग निकली। यह सत्रह सौ पंचानवे की बात है। वे सरधाना से कुछ ही दूर पहुँचे होंगे कि सेना की एक टुकड़ी ने जो उनका पीछा कर रही थी उन्हें पकड़ लिया। बेगम पालकी में थी और ली वायसु घोड़े पर। पीछा करने वालों ने उन्हें चारों ओर से घेर लिया। इस संघर्ष में गोलियाँ चली और कई लोग घायल हो गए तथा बेगम और ली वायसु भी एक दूसरे से बिछुड़ गए। ऐसा क्या हुआ कि दोनों एक दूसरे से बिछड़ गए? ध्यान होगा आपको कि इस संघर्ष में गोलियाँ चली और कई लोग घायल हो गए और बेगम और ली वायसु भी एक दूसरे से बिछड़ गए। बेगम ने अपने सीने में छुरी भोंक ली। क्या हुआ ऐसा? यह सोचकर कि संभवतः उनका पति मारा गया, बेगम ने दुख से भरकर अपने ही सीने में छुरी भोंक ली। उनकी बांदियों ने यह दृश्य देखा तो घबरा उठी और फूट फूट कर रोने लगी। ली वायसु ने जो कुछ दूरी पर विद्रोहियों की भीड़ से घिरा हुआ था, बांदियों के रोने का कारण पूछा। उसे बताया गया कि बेगम ने अपनी हत्या स्वयं कर ली है। पहले तो ली वायसु को विश्वास नहीं हुआ, किंतु जब उसके बार बार पूछने पर उसे यही उत्तर मिलता रहा और खून से भीगा बेगम का नकाब उसे दिखाया गया, तब ली वायसु ने अपना रिवॉल्वर निकाला और स्वयं को उसका निशाना बनाकर अपनी हत्या कर ली। और इस प्रकार अपना यह वायदा कि बेगम और वह दोनों एक साथ मरेंगे पूरा किया। किंतु वास्तव में ली वायसु ने व्यर्थ ही अपनी जान ली, कारण बेगम केवल घायल हुई थी, मरी नहीं थी। वे कैद कर ली गई थी तथा उन्हें कई तरह की प्रताड़नाएँ व अपमानजनक व्यवहार दिया जा रहा था। अंत में जॉर्ज थॉमस ने उन्हें इस कष्ट से उबारा और उनकी रक्षा की। विद्रोही बेगम को वापस सरधाना ले गए तथा उन्हें कई दिनों तक बाँध कर रखा गया। कुछ कथाकारों ने, जिन्हें संभवतः गलत सूचनाएँ मिली, लिखा है कि वायसु को मजबूरी में अपनी आत्महत्या करनी पड़ी, कारण अपने तीन वर्ष के वैवाहिक जीवन में वह नामर्द साबित हुआ। किंतु सच्चाई तो यह है कि बेगम स्वयं बांझ सिद्ध हुई। यह इस बात से साबित होता है कि समरू के साथ ग्यारह वर्ष का विवाहित जीवन व्यतीत करने पर भी उनकी एक भी संतान नहीं हुई, जबकि समरू की पहली बीवी से, जिसका बाद में दिमाग खराब हो गया था, तथा अठारह सौ छियासी में अपनी मृत्यु पर्यंत जो सरधाना में रही, एक पुत्र जहीर यब खान पैदा हुआ था। तो किस तरह से बेगम समरू का अंत हुआ, यह भी जानने योग्य है कि लंबा और उतार चढ़ाव से भरा बेगम का जीवन आखिर अपने अंत पर आ पहुँचा। कुछ दिन बीमार रहने के बाद अंत में उनका होश जाता रहा और मृत्यु तक उन्हें फिर होश नहीं आया।
27 जनवरी 1836 को छियासी वर्ष की उम्र में उनकी मृत्यु हो गई। सरधाना में बेगम समरू के द्वारा निर्मित गिरजाघर की शानदार इमारतें अब भी वहाँ से गुजरने वाले यात्रियों का मन मोहती हैं तथा साहसी बेगम जोअन्ना जैबुनिसा की बरबस याद दिलाती है। जो भी व्यक्ति गिरजाघर के अंदर जाता है, उसे संगमरमर की बनी कब्र दिखाई देती है, जिस पर इटली के शिल्पकार एडमो टैडोलिनी ने सुंदर काम किया है। वहाँ ऊँचे शाही सिंहासन पर भारतीय वेशभूषा से सुसज्जित बेगम समरू की मूर्ति है, जिसने 1836 में अपनी मृत्यु के पहले अंठावन वर्ष तक सरधाना की इतनी छोटी सी रियासत में एक छत्र राज्य किया और अपना नाम इतिहास में अमिट कर दिया। सरधाना, जो मेरठ के नज़दीक एक छोटी सी रियासत थी। तो कैसी लगी आप लोगों को मेरी ये कहानी जो मैंने इतिहास के अतीत के पन्नों से खोज के निकाली है? पसंद आया हो तो ज़रूर कमेंट करें और यदि अच्छी लगे सुनने में मेरी कहानी तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका धन्यवाद ज्ञापित करती हूँ एडवांस में। धन्यवाद।